Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। बहुत ही कमाल के कुकिंग टिप्स हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही देखिएगा। नंबर वन, हरी मिर्च की डंडी तोड़कर फ्रिज में रखने से वह ज़्यादा दिनों तक ताज़ा बनी रहती है। नंबर टू, रसोई के कोनों में बोरिक पाउडर छिड़किए, इससे तिलचट्टे आपको परेशान नहीं करेंगे। नंबर थ्री, इडली व डोसा बनाने के लिए दाल चावल भिगोते समय एक कप उड़द की दाल हो तो एक चम्मच मेथी दाना भी डाल दें तथा उसे साथ, उसे भी साथ ही पीस लें। इससे इडली डोसा अधिक मुलायम बनेगा तथा खाने से गैस नहीं बनेगी। नंबर फोर, यह खराब नहीं होते बल्कि नरम और मुलायम हो जाते हैं। इन्हें नरम होने से बचाने के लिए एयर टाइट प्लास्टिक के डब्बे में रखें। आप इन्हें प्लास्ट पॉलीथीन बैग में भी रख सकती हैं। यह खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने का आसान तरीका है। नंबर फाइव, अगर आपके पास समय कम है, दो तीन समय की रोटी बनाकर वेजिटेबल ऑयल लगाकर जिप वाले पैकेट में रख दें। अब खाने से पहले माइक्रोवेव में गर्म कर लें, फिर से ताज़ी हो जाएँगी। नंबर सिक्स, पालक की सब्ज़ी बनाने आ, बनाते वक्त ये ध्यान रखें कि गीले पालक का इस्तेमाल नहीं करें, इससे सब्ज़ी बिगड़ जाती है। पालक को टेस्टी बनाने के लिए इसको धोकर एक कपड़े पर डालकर सुखा लेना चाहिए। नंबर सेवन, अगर सब्ज़ी में नमक ज़्यादा हो गया हो तो एक बड़ा आलू बड़ा कच्चा आलू छीलकर उसमें दो टुकड़े करके सब्ज़ी में डाल दें। आलू अतिरिक्त नमक को से सोख लेगा। तो फ्रेंड्स, जब भी हमारी सब्ज़ी में नमक ज़्यादा हो जाता है तो आप उसमें कच्चा आलू छीलकर डाल दीजिए, उसका टुकड़े करके वो आपका जितना भी सब्ज़ी में ज़्यादा नमक है उसको वो अपनी तरफ खींच लेगा और आपकी सब्ज़ी एकदम परफेक्ट रहेगी। नंबर एट, जब भी आप पकौड़ियाँ बनाओगे तो बेसन के घोल में ज़रा सी उड़द के दाल की पेस्ट मिला लें, इससे पकौड़ियों का स्वाद बढ़ जाता है। नंबर नाइन, पूरी या पकौड़े तलते समय तेल में चुटकी भर नमक डाल दें, इससे पकौड़े कम तेल सोखेंगे, इससे तेल की बचत के आ, साथ ही आपकी सेहत भी ठीक रहेगी। नंबर टेन, यदि आप चना मटर जैसे चीज़ हल जल्दी पकाना चाहते हैं तो पानी में नारियल तेल या रिफाइंड तेल की कुछ बूंदें डाल दें। नंबर इलेवन, देसी घी को ज़्यादा दिन तक फ्रेश रखने के लिए उसमें एक टुकड़ा गुड़ और कुछ टुकड़ा सेंधा नमक मिला दें, इससे आपका घी बहुत दिनों तक फ्रेश रहेगा। नंबर ट्वेल्व, टमाटर में टमाटर से छिलका उतारने के लिए टमाटर पर एक क्रॉस बनाएँ और फिर इन्हें उबालें, छिलका आसानी से उतर जाएगा। नंबर थर्टीन, चावल बनाते समय इसमें एक छोटा चम्मच छोटा चम्मच इसमें नींबू का रस डाल दीजिए, जिससे चावल ज़्यादा सफ़ेद व खिले खिले बनेंगे। नंबर फोर्टीन, समोसे का आटा गूंथते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लें, इससे समोसे कुरकुरे बनेंगे। जब भी हम समोसे बना रहे हैं घर पर तो आप उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिलाइएगा, आपके जो समोसे हैं काफ़ी खस्ता व करारे बनेंगे। नंबर फिफ्टीन, आलू की टिक्की के मसाले में एक कच्चे केले को उबाल कर उसमें मिलाएँ, ऐसा करने से टेस्ट बढ़िया आता है। नंबर सिक्सटीन, अगर आप बेकिंग करने जा रही हैं तो ओवन कुछ देर पहले ही गर्म होने रख दें। नंबर सेवनटीन, छेना फाड़ने के बाद उसके पानी का उपयोग पराठे के आटे को गूंदने में करें, इससे इसके पराठे ज़्यादा टेस्टी और मुलायम बनेंगे। नंबर एटीन, आम पन्ना बनाते समय उसमें चार से पाँच चम्मच अदरक का जूस मिला दें। ऐसा करने से आम का पन्ना ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा और यह सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर नाइनटीन, यदि नींबू का अचार ख़राब होने लगे तो उसमें थोड़ा सा सिरका डालकर इसे हल्की आंच पर पका लें। ऐसा करने से नींबू का अचार ख़राब होने से बच जाएगा। नंबर ट्वेंटी, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के बाद एक चम्मच नमक और एक चम्मच गरम तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर दें। ऐसा करने से अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा समय तक ख़राब नहीं होगा। नंबर ट्वेंटी वन, सूजी का हलवा बनाते समय इस आ, पानी की जगह दूध का इस्तेमाल करें। ऐसा करने से सूजी का हलवा अधिक स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। नंबर ट्वेंटी टू, प्याज फ्राई करते समय उसमें एक चुटकी शक्कर डाल दें। ऐसा करने से प्याज जल्दी कुरकुरा भुनकर तैयार होगा। जब भी फ्रेंड्स हम प्याज फ्राई करते हैं तो आप उसमें एक चम्मच शक्कर यानी कि चीनी डाल दीजिए, उससे आपकी प्याज बहुत जल्दी फ्राई होगी और साथ में कुरकुरी भी हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी थ्री, यदि आप घर पर रसगुल्ला बना रहे हैं तो दूध की सारी मलाई निकालने के बाद ही रसगुल्ले के लिए दूध को फाड़ें। ऐसा करने से रसगुल्ले ज़्यादा स्पॉन्जी और जूसी बनकर तैयार होंगे। नंबर ट्वेंटी फोर, दूध से मलाई निकालने के लिए इसे पहले अच्छे से उबालने के बाद ठंडा होने के लिए रख दें और और फिर इसे पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से दूध में अधिक मात्रा में मोटी मलाई जमकर तैयार हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी फाइव, अगर सर्दियों में दही नहीं जम रहा है तो एक समतल थाली में पानी लेकर उसमें दही वाला बर्तन रख दें। ऐसा करने से एक घंटे के अंदर ही एकदम बढ़िया दही जमकर तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, क्या होता है सर्दियों में दही हमारी बहुत जल्दी से नहीं जमती है, तो एक जो थाली होती है उसमें आप पानी ले भर के रख दें और आप जिस भी बर्तन में दही जमा रहे हैं उसको रख दें, आपकी दही बहुत जल्दी जम जाएगी। फ्रेंड्स, आज की ये 25 cooking tips आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक।